नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की खास खबरों के बारे में। भारतीय चिड़ियाघरों के लिए विजन प्लान 2021 से 31 जारी किया गया। प्रधानमंत्री ने अवसंरचना विकास के लिए गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान का शुभारंभ किया। केंद्र सरकार ने गर्भ का चिकित्सकीय समापन संशोधन अधिनियम 2021 के कार्यान्वयन के लिए नियम अधिसूचित किए। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने ई बारह और ई पंद्रह ईंधनों के लिए व्यापक उत्सर्जन मानकों को जारी किया। Green grid initiative one sun one world one grid north west Europe cooperative event आयोजित हुआ और जैव विविधता संरक्षण पर कुनमिंग घोषणा जारी। और अब खबरें विस्तार से। आइए इस अंक में सबसे पहले बात करेंगे पर्यावरण संरक्षण की। भारतीय चिड़ियाघरों के लिए विजन प्लान 2021 से 2031 जारी किया गया। भारतीय चिड़ियाघरों के लिए ये विजन प्लान पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने जारी किया है। इसका उद्देश्य भारतीय चिड़ियाघरों को वैश्विक मानकों के अनुसार अपग्रेड करना और केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण को और बेहतर करना है। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे की राष्ट्रीय चिड़ियाघर नीति के मुताबिक सेंट्रल जू अथॉरिटी का प्राथमिक अधिदेश देश की समृद्ध जैव विविधता के संरक्षण में राष्ट्रीय प्रयासों में सहयोग करना और उन्हें मजबूती प्रदान करना है। केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के तहत स्थापित एक सांविधिक निकाय है। देश के प्रत्येक चिड़ियाघर को अपने संचालन के लिए प्राधिकरण से मान्यता प्राप्त करना जरूरी है। नए विजन प्लान में दस उद्देश्य निर्धारित किए गए हैं। लुप्त प्राय यानी विलुप्ति की कगार पर स्थानिक प्रजातियों के बाह्य स्थानीय संरक्षण को सुदृढ़ करना, जंतुओं के कल्याण के लिए अधिकतम प्रयास करना, बचाए गए जंतुओं का उन्नत प्रबंधन करना, विज्ञान आधारित संरक्षण कार्य को उत्प्रेरित करना, आजीवन एक शिक्षण केंद्र के रूप में कार्य करना, आगंतुकों के अनुभवों को बेहतर करना, बुनियादी ढांचे का उन्नयन, पर्यावरणीय संधारणीयता के उपायों को शामिल करना, आर्थिक रूप से संधारणीय व्यापार मॉडल बनाना, इसके अलावा कुशल, प्रेरित और सशक्त टीमों का विकास करना, साथ ही पहुंच का विस्तार करने, प्रभाव और समग्र दक्षता के लिए प्रौद्योगिकी का लाभ प्राप्त करना इसका उद्देश्य रहेगा। ये योजना विशिष्ट पशु देखभाल और अत्याधुनिक अनुसंधान प्रदान करके सेंट्रल जू अथॉरिटी और भारतीय चिड़ियाघरों को संरक्षण के लिए व्यापक रूप से सक्षम बनाने के लिए प्रतिबद्ध है। योजना में संरक्षण के अंतर्गत प्रजनन, पशु कल्याण, वैज्ञानिक अनुसंधान, संधारणीयता आदि लक्ष्यों में परिवर्तन के दस स्तंभों को दर्शाया गया है। चिड़ियाघर बाह्य स्थानीय संरक्षण और अधिगम केंद्र के रूप में कार्य करते हैं। आइए अब आपको बताते हैं भारत में चिड़ियाघर की स्थिति के बारे में। भारतीय संसद ने वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम में संशोधन किया था और इस संशोधन का उद्देश्य चिड़ियाघरों के प्रबंधन के लिए अनिवार्य मानकों और मानदंडों को लागू करना था। भारत में चिड़ियाघर वन संरक्षण अधिनियम 1980 और वन संरक्षण नियम 2003 द्वारा निर्देशित हैं।
अगली खबर अवसंरचना क्षेत्र से संबंधित है। प्रधानमंत्री ने अवसंरचना के विकास के लिए गति शक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान का शुभारंभ किया है। गति शक्ति या मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी के लिए राष्ट्रीय मास्टर प्लान एक डिजिटल मंच है। अवसंरचना की दृष्टि से संपर्क वाली परियोजनाओं की एकीकृत योजना के निर्माण और उसके समन्वित कार्यान्वयन के लिए 16 मंत्रालयों को एक साथ लाने के लिए गति शक्ति का प्रारंभ किया गया है। गति शक्ति मंच छह स्तंभों पर आधारित है, जिनकी हम आगे चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे पहले जानते हैं इस योजना के मुख्य उद्देश्यों के बारे में। गति शक्ति योजना भारत को विश्व स्तरीय अवसंरचना का केंद्र बनाने के लिए व्यापक रूप से प्रौद्योगिकी का लाभ प्राप्त करेगी। उदाहरण के लिए Bhaskaracharya National Institute for Space Application and Geo Informatics द्वारा विकसित इसरो इमेजरी के साथ स्थानिक नियोजन उपकरणों का उपयोग करना। इसमें भारतमाला, सागरमाला, अंतर्देशीय जलमार्ग, शुष्क या स्थलीय बंदरगाहों, उड़ान जैसी कई अवसंरचना योजनाओं को शामिल किया गया है। इसके तहत कई लक्ष्यों को वर्ष 2024-25 तक प्राप्त किया जाना निर्धारित किया गया है, जिसमें शामिल है 2 लाख किलोमीटर के राष्ट्रीय राजमार्ग का निर्माण करना, रेलवे द्वारा 1600 मिलियन टन कार्गो का परिवहन करना और अपने नेटवर्क के इक्यावन प्रतिशत हिस्से पर से अत्यधिक संकुलन को कम करना, 220 एयरपोर्ट्स, हेलीपोर्ट्स और वाटर एयरड्रोम द्वारा वायु परिवहन क्षमता को दोगुना करना, गैस पाइपलाइन नेटवर्क का आकार दोगुना करना, चार दशमलव पाँच दो लाख सर्किट किलोमीटर विद्युत लाइन बिछाना और 225 गीगावाट अक्षय ऊर्जा क्षमता स्थापित करना। इसके अलावा 11 औद्योगिक गलियारे और दो नए रक्षा गलियारे स्थापित करना। आइए अब बात करते हैं गति शक्ति के मुख्य छह स्तंभों के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे डायनेमिक यानी गतिशील। इसके तहत विभिन्न क्षेत्रकों की परियोजनाओं की प्रगति का रियल टाइम में उनको देखा जा सकेगा, उनकी समीक्षा की जा सकेगी और निगरानी के जरिए सभी मंत्रालयों और विभागों की मास्टर प्लान में महत्वपूर्ण हस्तक्षेपों की पहचान करने में सहायता मिलेगी। दूसरा है कॉम्प्रिहेंसिवनेस यानी कि व्यापकता। इसके तहत एक केंद्रीकृत पोर्टल के साथ कई मंत्रालयों और विभागों की सभी मौजूदा और नियोजित पहलों को शामिल किया जाएगा। तीसरा है विश्लेषणात्मक यानी एनालिटिकल। इस स्तंभ के तहत निष्पादन एजेंसी को बेहतर दृश्यता प्रदान करने के लिए भौगोलिक सूचना प्रणाली यानी जीआईएस आधारित स्थानिक योजना और 200 से अधिक परतों वाले विश्लेषणात्मक उपकरणों के साथ एक ही स्थान पर संपूर्ण डेटा प्रदान करना इसका उद्देश्य होगा। चौथा है प्राथमिकता यानी प्रायोरिटाइजेशन। इसमें विभिन्न विभागों की विविध क्षेत्रक समन्वय के माध्यम से उनकी परियोजनाओं को प्राथमिकता देने में मदद करना शामिल है। पांचवा है सिंक्रोनाइजेशन यानी समन्वय। इसके तहत प्रत्येक विभाग और शासन के विभिन्न स्तरों के बीच कार्यों का समन्वय सुनिश्चित करके उनकी गतिविधियों को समग्र रूप से समन्वित करना शामिल होगा। और छठा और अंतिम है अनुकूलन यानी ऑप्टिमाइजेशन। महत्वपूर्ण कमियों की पहचान के बाद परियोजनाओं के नियोजन में कई मंत्रालयों की सहायता के लिए राष्ट्रीय मास्टर प्लान तैयार किया जाएगा। साथ ही समय और लागत के मामले में सबसे इष्टतम मार्ग का चयन किया जाएगा। आगामी चरण में इसमें अस्पतालों और विश्वविद्यालयों जैसे सामाजिक बुनियादी ढांचे के एकीकरण को भी शामिल किया जाएगा।
अगली खबर स्वास्थ्य क्षेत्र से संबंधित है। केंद्र सरकार ने गर्भ का चिकित्सकीय समापन संशोधन अधिनियम 2021 के कार्यान्वयन के लिए नियम जारी किए हैं। ये अधिनियम वर्ष 1971 के एमटीपी अधिनियम में संशोधन करता है। ये अधिनियम उस स्थिति को विनियमित करता है जिसके अंतर्गत गर्भावस्था का चिकित्सकीय समापन किया जाता है। एमटीपी संशोधन अधिनियम 2021 को मार्च 2021 में संसद द्वारा पारित किया गया था। इसके प्रमुख संशोधनों की बात करें तो कई शर्तों के साथ गर्भावस्था के समापन की ऊपरी सीमा को पहले की 20 सप्ताह की गर्भधारण अवधि से बढ़ाकर अब 24 सप्ताह कर दिया गया है। अब गर्भधारण के 20 सप्ताह के भीतर गर्भपात के लिए एक चिकित्सक का परामर्श और 20 से 24 सप्ताह के बीच गर्भपात के लिए दो चिकित्सकों का परामर्श जरूरी है। इससे पहले 12 सप्ताह तक के गर्भपात के लिए एक चिकित्सक और 12 से 20 सप्ताह तक के गर्भपात के लिए दो चिकित्सकों के परामर्श की जरूरत थी। भ्रूण में पर्याप्त असामान्यताओं के मामले में 24 सप्ताह से अधिक की गर्भावस्था को समाप्त करने की अनुमति देने या अस्वीकार करने के लिए राज्य स्तरीय मेडिकल बोर्ड की शक्तियों और कार्यों को भी इस संशोधन अधिनियम के तहत परिभाषित किया गया है। 24 सप्ताह तक के गर्भ को समाप्त करने के लिए योग्य महिलाओं की पहचान इस आधार पर की जाती है कि महिला लैंगिक हमले या दुष्कर्म या सगे संबंधी द्वारा लैंगिक कृत्य से पीड़ित है, अवयस्क है, जारी गर्भावस्था के दौरान वैवाहिक स्थिति में बदलाव हुआ है, जैसे कि वो उस समय विधवा हो जाए या तलाकशुदा हो जाए। ये 9 सप्ताह, 12 सप्ताह, 12 से 20 सप्ताह आदि तक की गर्भावस्था को समाप्त करने के लिए पंजीकृत चिकित्सा पेशेवरों के अनुभव और प्रशिक्षण आवश्यकताओं को भी निर्दिष्ट करता है। अगली खबर सड़क एवं परिवहन मंत्रालय से संबंधित है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने ई बारह और ई पंद्रह ईंधनों के लिए व्यापक उत्सर्जन मानकों को अधिसूचित किया है। केंद्रीय मोटरयान 25वां संशोधन नियम 2021 के तहत ई बारह और ई पंद्रह ईंधनों के लिए व्यापक उत्सर्जन मानकों को अधिसूचित किया गया है। ई बारह गैसोलीन में बारह प्रतिशत इथेनॉल मिश्रण और ई पंद्रह गैसोलीन में पंद्रह प्रतिशत इथेनॉल मिश्रण का प्रावधान करता है। इससे वाहन उद्योग ई बारह और ई पंद्रह अनुपालक मोटर वाहनों का निर्माण करने में सक्षम होगा। इसके अंतर्गत एथेनॉल मिश्रण के स्तर के लिए वाहन की अनुकूलता को स्पष्ट रूप से दर्शाने वाले स्टिकर वाहन पर लगाए जाएंगे। ये भारत के एथेनॉल सम्मिश्रण कार्यक्रम के अनुरूप है, जिसके अंतर्गत वर्ष 2023-24 तक गैसोलीन में 20 प्रतिशत इथेनॉल सम्मिश्रण का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। ईंधन के अनुसार विभिन्न प्रकार के वाहन हैं, जैसे कि एकल ईंधन वाहन, ऐसे वाहन जो केवल प्राकृतिक गैस द्वारा संचालित होते हैं और इन्हें समर्पित प्राकृतिक गैस वाहन के रूप में भी जाना जाता है। दूसरा है द्वि ईंधन वाहन यानी bi fuel vehicle. Bi fuel vehicle यानी द्वि ईंधन वाहन एक ऐसा वाहन होता है जिसमें दो स्वतंत्र ईंधन प्रणालियां होती हैं, जिसमें से कि एक प्राकृतिक गैस पर आधारित होती है। इसमें वाहन को दोनों ईंधनों पर चलाया जा सकता है। और तीसरा है फ्लैक्स ईंधन वाहन यानी एफएफवीज। एफएफवी कोई भी ऐसा मोटर वाहन होता है जिसे दो या दो से अधिक विभिन्न ईंधनों के मिश्रण पर संचालित करने के लिए डिजाइन किया जाता है। एफएफवीज गैसोलीन और इथेनॉल के तिरासी प्रतिशत तक के किसी भी मिश्रण पर संचालित होने में सक्षम होते हैं। अगली खबर नवीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र से। Green grid initiative one sun one world one grid north west Europe cooperative event. इस इवेंट को कोप 26 प्रेसिडेंसी, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, विश्व बैंक, यूनाइटेड किंगडम और भारत द्वारा विल्टन पार्क के साथ साझेदारी में आयोजित किया जा रहा है। One sun one world one grid परस्पर संबद्ध नवीकरणीय ऊर्जा संसाधनों का एक वैश्विक पारितंत्र सृजित करने की भारत की एक पहल है। ये 140 देशों को एक साझा ग्रिड के माध्यम से जोड़ती है। One sun one world one grid की मूल योजना को विश्व बैंक के तकनीकी सहायता कार्यक्रम के तहत विकसित किया गया है। इस योजना को ग्रिड से जुड़े रूफटॉप और सौर संस्थापनों के परिनियोजन में तीव्रता सुनिश्चित करने के लिए कार्यान्वित किया गया है। One sun one world one grid पहल के पीछे की परिकल्पना ये है कि सूर्य कभी अस्त नहीं होता, द सन नेवर सेट्स, क्योंकि ये विश्व स्तर पर किसी भौगोलिक स्थान पर किसी भी समय उदयमान रहता है। इस योजना के कार्यान्वयन को तीन प्रमुख चरणों में बांटा गया है। चरण एक एशियाई महाद्वीप में परस्पर संपर्क सुनिश्चित करता है। चरण दो कार्यात्मक प्रथम चरण को अफ्रीका में नवीकरणीय संसाधनों के समुच्चय से जोड़ता है और चरण तीन का लक्ष्य वैश्विक अंतर संबंध की प्राप्ति करना है। One sun one world one grid का महत्व है प्रौद्योगिकी, वित्त और कौशल का उपयोग करके नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों में प्रभावी निवेश आकर्षित करने के लिए अपने सभी सहभागी निकायों की सहायता करना। दूसरा ये है कि इससे वैश्विक सहयोग से अनुसंधान और विकास केंद्रों को प्राप्त होने वाले निवेश में वृद्धि होगी। अगली खबर जैव विविधता संरक्षण से संबंधित है। जैव विविधता संरक्षण पर कुनमिंग घोषणा जारी। इस घोषणा को जैविक विविधता पर संयुक्त राष्ट्र अभिसमय के आभासी पक्षकारों के सम्मेलन कोप 15 के दौरान अपनाया गया था। इसका उद्देश्य वर्ष 2020 के बाद वैश्विक जैव विविधता ढांचे को प्रभावी बनाना है। इस घोषणा का विषय है पारिस्थितिक सभ्यता, पृथ्वी पर जीवों के लिए एक साझा भविष्य का निर्माण। कुनमिंग घोषणा के तहत कुछ प्रमुख प्रतिबद्धताएं की गई हैं, जैसे कि वर्ष 2020 के बाद एक प्रभावी कार्यान्वयन योजना के विकास, अंगीकरण और कार्यान्वयन को सुनिश्चित करना। ये वर्ष 2010 के आईची लक्ष्य को प्रतिस्थापित करते हुए बनाई गई है। ये योजना जैव विविधता की वर्तमान क्षति को कम करने और वर्ष 2030 तक जैव विविधता को दोबारा प्राप्त करने के मार्ग पर लाने के लिए तैयार की जाएगी। निर्णय निर्माण प्रक्रिया में जैव विविधता के संरक्षण और सतत उपयोग को मुख्यधारा में लाना इसका प्रमुख उद्देश्य होगा। मानव स्वास्थ्य की सुरक्षा में संरक्षण के महत्व की पहचान करना, इसके अलावा अधिक संधारणीय और पर्यावरण के अनुकूल आपूर्ति श्रृंखला का निर्माण करना, अपेक्षाकृत निर्धन देशों में संरक्षण के लिए वित्त में वृद्धि करना शामिल है। कुनमिंग जैव विविधता कोष की बात करें तो कोप 15 के दौरान चीन द्वारा बिलियन युआन के संकल्प के साथ इस कोष की घोषणा की गई है। कुनमिंग जैव विविधता कोष का उपयोग नए ढांचे के कार्यान्वयन में किया जाएगा। आपको बता दें कि ये कोष इस दशक में प्रकृति की सुरक्षा के लिए विकासशील देशों में जैव विविधता संरक्षण को सहयोग प्रदान करेगा। आइए बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की। संयुक्त राष्ट्र आइसोलेशन फंड कोविड 19 से संक्रमित होने वाले कोप 26 प्रतिनिधियों को सहायता प्रदान करने के लिए संयुक्त राष्ट्र आइसोलेशन फंड लॉन्च किया गया है। ये विकासशील देशों के उन प्रतिनिधियों की अतिरिक्त आवास लागत को कवर करेगा जो कोप 26 जलवायु वार्ता के दौरान कोविड 19 से संक्रमित पाए गए और जिनके लिए सेल्फ आइसोलेशन की आवश्यकता है। कोविड 19 से संक्रमित पाए जाने वाले प्रतिभागियों को अपने आवास में पूरे दस दिनों के लिए अलग रहना होगा, जो ग्लासगो में उनके निवास की अवधि को बढ़ा सकता है। हैश रेट। हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका वैश्विक हैश रेट पर 35.4 प्रतिशत की हिस्सेदारी के साथ चीन को पीछे छोड़ते हुए सबसे बड़ा बिटकॉइन माइनर बन गया है। हैश रेट हैश प्रति सेकंड है। इसे हैश पावर के रूप में भी जाना जाता है। ये बिटकॉइन नेटवर्क की प्रसंस्करण शक्ति की एक मापक इकाई है। ये नेटवर्क के समर्थन और बिटकॉइन निर्माण के लिए आवश्यक कंप्यूटिंग क्षमता को निर्दिष्ट करती है। हैश रेट उस गति को निर्धारित करती है जिसकी मदद से बिटकॉइन माइनर पहेली को हल कर सकते हैं। ब्लॉकचेन बही खाते में मुद्रा की इकाई जोड़ सकते हैं और बदले में क्रिप्टो करेंसी प्राप्त कर सकते हैं। रॉयल्टी पर जीएसटी करारोपण। हाल ही में उच्चतम न्यायालय ने खनन अधिकारों पर भुगतान की जाने वाली रॉयल्टी पर वस्तु एवं सेवा कर के आरोपण पर रोक लगा दी है। सुप्रीम कोर्ट का मानना है कि खनन अधिकारों के लिए भुगतान की जाने वाली रॉयल्टी एक वैधानिक शुल्क या लेवी है। लेवी मतलब संविधि के आधार पर किए जाने वाला एक अनिवार्य भुगतान होता है। इस पर जीएसटी का आरोपण न्यायिक समीक्षा के अधीन है, क्योंकि इस पर भुगतान के बदले कोई प्रतिकर नहीं होता है, यानी कि बदले में कोई सहायता या लाभ नहीं दिया जाता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 246 ए संसद को संघ या किसी राज्य द्वारा लगाए गए वस्तु एवं सेवा कर के संबंध में कानून बनाने का अधिकार प्रदान करता है। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ। हाल ही में सरकार ने बीएसएफ को और सशक्त बनाने के लिए एक अधिसूचना जारी की है। अधिसूचना में बीएसएफ को दंड प्रक्रिया संहिता तथा पासपोर्ट अधिनियम और पासपोर्ट भारत में प्रवेश अधिनियम के तहत भारत पाकिस्तान और भारत बांग्लादेश सीमाओं से 50 किलोमीटर तक के क्षेत्र में तलाशी लेने, संदिग्धों को गिरफ्तार करने और सामग्रियों को जब्त करने का अधिकार प्रदान किया है। बीएसएफ को वर्ष 1965 में पश्चिमी पाकिस्तान, जो कि अब पाकिस्तान में है, और पूर्वी पाकिस्तान, जो कि अब बांग्लादेश है, इसके साथ जुड़ी भारतीय सीमाओं की सुरक्षा करने के लिए स्थापित किया गया था। साथ ही इन्हें आतंकवाद रोधी और अन्य आंतरिक सुरक्षा से जुड़े कर्तव्यों के निर्वहन के लिए भी तैनात किया जाता है। बीएसएफ का संचालन गृह मंत्रालय द्वारा किया जाता है।
वैश्विक ऊर्जा आउटलुक 2021 अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के प्रमुख वार्षिक प्रकाशन वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक 2021 की मुख्य विशेषताओं की बात करें तो इसमें वर्ष 2021 में कोयले और तेल के उपयोग में वैश्विक उछाल और अब तक के इतिहास में CO2 उत्सर्जन में दूसरी सबसे बड़ी वार्षिक वृद्धि को प्रदर्शित किया गया है। इसके तहत वर्तमान सरकार की निवल शून्य उत्सर्जन प्रतिबद्धताओं का विश्लेषण किया गया है। साथ ही इस रिपोर्ट में जीवाश्म ईंधन की मांग में वर्ष 2025 तक अप्रत्याशित वृद्धि और वर्ष 2050 तक वैश्विक CO2 उत्सर्जन में 40 प्रतिशत तक गिरावट होने की संभावना व्यक्त की गई है। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी द्वारा प्रकाशित अन्य रिपोर्ट हैं वैश्विक ऊर्जा समीक्षा, निवल शून्य उत्सर्जन रिपोर्ट, तेल बाजार रिपोर्ट, ऊर्जा प्रौद्योगिकी परिप्रेक्ष्य पर रिपोर्ट, स्वच्छ ऊर्जा प्रगति की निगरानी रिपोर्ट आदि। वन्य जीव कार्य योजना। महाराष्ट्र राज्य आधारित वन्य जीव कार्य योजना जारी करने वाला पहला राज्य बन गया है। ये योजना वर्ष 2021 से वर्ष 2030 तक होगी। इस योजना के अंतर्गत वन्य जीव संरक्षण में जलवायु परिवर्तन अनुकूलन को एकीकृत करने का सुझाव दिया गया है। ये योजना मुख्य रूप से 12 क्षेत्रों पर केंद्रित है, जिनमें प्रजातियों का संरक्षण, अवैध शिकार और अवैध वन्य जीव व्यापार का नियंत्रण और वन्य जीव स्वास्थ्य प्रबंधन आदि शामिल है। साथ ही इसमें ताडोबा अंधेरी टाइगर रिजर्व की सीमा के विस्तार को भी मंजूरी प्रदान की गई है। जलवायु लचीलापन सूचना प्रणाली और योजना क्रिस्प एम यानी climate resilience information system and planning. केंद्रीय ग्रामीण विकास और पंचायती राज मंत्री ने संयुक्त रूप से जलवायु लचीलापन सूचना प्रणाली और योजना क्रिस्प एम उपकरण का लोकार्पण किया है। ये महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम यानी मनरेगा के तहत भौगोलिक सूचना प्रणाली आधारित जल संभर योजना के कार्यान्वयन की दिशा में जलवायु सूचनाओं के एकीकरण में मदद करेगी। क्रिस्प एम उपकरण का उपयोग उन सात राज्यों में किया जाएगा जहां यूनाइटेड किंगडम और भारत सरकार संयुक्त रूप से जलवायु लचीलेपन की दिशा में कार्यरत है। इन राज्यों में शामिल है बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा और राजस्थान। अंटार्कटिक लार्सन हाल ही में नासा ने वर्ष 2017 में Antarctic Larsen C ice shelf यानी हिम परतों के विखंडन के पीछे उत्तरदायी कारणों का अध्ययन किया है। अध्ययन में ये पाया गया कि वायु के बढ़ते तापमान की वजह से मेलोंज आइस शेल्फ को और भी तेजी से विखंडित कर सकते हैं। मेलोंज का मतलब है हिम की परतों और इसके इर्द गिर्द वायु द्वारा प्रवाहित हिम और टूटे हुए हिमखंड और समुद्री हिम का संग्रह, जो कि हिम की परतों को एक साथ बनाए रखने में मदद करते हैं। नीचे की ओर सागरीय जल के संपर्क में आने से ये मेलोंज पिघल जाते हैं। ये प्रक्रिया वर्ष भर जारी रहती है। इसकी वजह से मेलोंज की सघनता अत्यंत कम हो जाती है और इस वजह से ये हिम की परतों को एक साथ बनाए रखने में असमर्थ हो जाते हैं।
वेदर फॉर यूएन विश्व मौसम विज्ञान कांग्रेस ने मौसम विज्ञान, जलवायु विज्ञान और परिचालनरत जल विज्ञान में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग का आह्वान किया है। वेदर फॉर यूएन एक प्रायोगिक परियोजना है। इसका उद्देश्य संयुक्त राष्ट्र प्रणाली के भीतर और विश्व भर के मानवीय संगठनों के लिए मौसम संबंधी डेटा के उत्पादन और संचरण के समन्वय में सुधार करना है। इस पहल की मदद से शीघ्र कार्रवाई को सुनिश्चित किया जा सकता है। साथ ही चरम मौसमी घटनाओं की स्थिति में लोगों को बेहतर संरक्षण प्रदान किया जा सकता है। प्रवाल भित्तियों के लिए वैश्विक कोष जीएफसीआर। प्रवाल भित्तियों के लिए वैश्विक कोष ने अनुदान संग्रहण के लिए एक अभियान शुरू किया है। इसे नवंबर 2021 में ग्लासगो में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन यानी कोप 26 में समाप्त किया जाएगा। ये global fund for coral reefs वर्ष 2020 में आधिकारिक तौर पर घोषित किया गया था। ये संयुक्त राष्ट्र एजेंसियों, वित्तीय संस्थानों और निजी परोपकारी स्रोतों के बीच एक गठबंधन के आधार पर स्थापित एक दस वर्षीय तथा 625 मिलियन डॉलर के एकत्रण लक्ष्य वाला एक संयुक्त वित्त पोषण तंत्र है। UN multi partner trust fund office द्वारा प्रशासित ये पहला संयुक्त राष्ट्र ट्रस्ट फंड है, जो विशेष रूप से सतत विकास लक्ष्य 14 पर केंद्रित है। आपको बता दें कि एसडीजी 14 जल के नीचे जीवन पर केंद्रित है। इस कोष को प्रवाल भित्ति वित्त पोषण अंतराल और प्रवाल भित्ति संरक्षण एवं पुनर्स्थापन परियोजनाओं के लिए वित्त की कमी से निपटने के लिए आरंभ किया गया था। और अंत में एक अपडेटेशन है जो 12 अक्टूबर के न्यूज़ टुडे के अंक से संबंधित है। दरअसल पिछले एपिसोड में अन्य सुर्खियों वाले भाग में सूक्ष्म वित्त बैंक टॉपिक में 100 करोड़ रुपए की पूंजी की आवश्यकता का उल्लेख किया गया था, जिसे आरबीआई ने बढ़ाकर 200 करोड़ रुपए कर दिया है। तो आप इसको करेक्ट कर ले। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित दूरी बनाए रखिए, मास्क पहनिए, हाथ और मुंह साफ रखिए और टीकाकरण अवश्य पूर्ण कराइए। और अब हमें यानी विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।